नमस्कार, स्वागत है आपका SPN9NEWS में। मैं हूं आपके साथ श्रुति। महाराष्ट्र में सत्ता गंवाने के बाद बीजेपी ने पलटवार किया है। जी हां, बीजेपी ने मुंहतोड़ जवाब दिया है कर्नाटक के उपचुनाव से। यहां पर बता दें आपको कि कर्नाटक के उपचुनाव को लेकर यहां पर बीजेपी ने शानदार जीत हासिल की है। बता दें यहां पर कि बीजेपी ने जो शानदार प्रदर्शन किया, जिसमें 15 में से 12 सीटों पर बीजेपी प्रत्याशियों ने जीत दर्ज की है। और इसी के साथ ही अगर बता दें कि विधानसभा में, इसी के साथ ही विधानसभा में बीजेपी ने अपने बहुमत के आंकड़े को पार कर लिया है। बता दें कि 222 सदस्यीय विधानसभा में बीजेपी के पास 117 विधायक हैं और कांग्रेस की अगर बात की जाए तो कांग्रेस के पास 68 और जेडीएस के पास 34 सीटें हैं। यानी कि जो कहा जा रहा था कि कर्नाटक के चुनाव से यहाँ पर विधानसभा चुनाव के भी भविष्य तय होते हैं, उनको 6 सीट चाहिए ही चाहिए थी बीजेपी को, लेकिन यहाँ पर 15 में से 12 सीटों पर जीत हासिल किया है बीजेपी ने। और इसी के साथ ही जो उनका आंकड़ा था, जो उनका टारगेट था कि 6 सीट तो चाहिए ही चाहिए, उससे डबल यहाँ पर किया गया है। 15 में से 12 सीटों पर जीत हासिल हुई है। बता दें कि महाराष्ट्र में जिस तरह से बहुमत ज, जिस तरह से बहुमत जो है, जो जनादेश मिला था वो बीजेपी को मिला, बीजेपी और शिवसेना के गठबंधन को मिला था। यहाँ पर बीजेपी ने बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभरी थी, यहाँ पर सबसे ज़्यादा सीटों पर जीत हासिल की थी, लेकिन वहाँ पर सबसे बड़ी पार्टी उभरने के बाद भी, सबसे बड़ी पार्टी बनने के बाद भी महाराष्ट्र में बीजेपी सत्ता से बाहर है, बीजेपी की सरकार नहीं है। लेकिन अब जिस तरह से कर्नाटक उपचुनाव में जीत हासिल हुई है बीजेपी की, तो एक तरह से कहा जाए तो मुंह तोड़ जवाब दिया है बीजेपी ने कांग्रेस को। महाराष्ट्र की सत्ता के बाद अब कर्नाटक उपचुनाव में मुंह तोड़ जवाब देखने को मिला है बीजेपी की तरफ से कांग्रेस को। इसी के साथ ही बता दें आपको कि सीएम जो येदियुरप्पा हैं, उन्होंने कहा कि मैं खुश हूं कि इतना अच्छा जनाधार मिला, अब बिना किसी दिक्कत के हम राज्य में एक स्थायी और जनहितकारी सरकार दे सकते हैं। यानी कि एक तरह से जिस तरह से हमने एक प्रोग्राम बनाया था उसमें बताया था कि जो कर्नाटक का उपचुनाव है, उपचुनाव है वो विधानसभा चुनाव का भी भविष्य तय करेगा। यानी कि 6 सीट जो है हर हाल में बीजेपी को चाहिए है, लेकिन 6 सीट नहीं बल्कि यहाँ पर 12 सीटों से बीजेपी ने जीत हासिल की है। कर्नाटक उपचुनाव में बीजेपी ने जिस तरह से यहाँ पर जीत हासिल की है वो कहीं ना कहीं अभी भी जो सत्ता में पकड़ है, देखा जा रहा था हरियाणा, महाराष्ट्र और फिर झारखंड में भी विधानसभा चुनाव, लेकिन अभी झारखंड में विधानसभा चुनाव के नतीजे नहीं आए हैं। लेकिन हरियाणा में जो आंकड़ा उन्होंने जो चार टारगेट लिया था, बात की जाए बहुमत की, तो हरियाणा में बीजेपी को बहुमत नहीं मिला था।
वहीं महाराष्ट्र की बात की जाए तो, तो महाराष्ट्र में सत्ता से ही बाहर है बीजेपी। वहाँ पर महाआघाड़ी सरकार है कांग्रेस, एनसीपी और शिवसेना की। लेकिन अभी झारखंड में विधानसभा चुनाव हो रहा है, लेकिन कर्नाटक में जिस तरह से दी जीत दर्ज की है, जीत हासिल की है, पंद्रह में से बारह सीटों पर बीजेपी ने अच्छा प्रदर्शन किया है। उन सबको देखते हुए अभी जो पकड़ है बीजेपी की वो काफ़ी मजबूत दिखाई दे रही है। अब इसका जो परिणाम है, जो झारखंड में विधानसभा चुनाव हो रहे हैं, पांच चरणों में विधानसभा चुनाव है और दो चरण हो चुके हैं। अब जो यहाँ पर चुनाव होंगे, जो तीन चरण होने के बाद उसके बाद नतीजे आएंगे और नतीजे आने के बाद जो है पता चलेगा कि बीजेपी जो है सत्ता में बनी रहेगी या फिर कुछ नया होगा। लेकिन कर्नाटक उपचुनाव में तो जिस तरह से जीत हासिल की है उससे विधानसभा का भी भविष्य एक तरह से तय हो गया। छः सीटें चाहिए थी, अब बता दें दो सौ बाईस सदस्यीय सीटों पर एक सौ सत्रह विधायक जो है वो बीजेपी के पास हैं। और एक तरह से देखा जाए तो मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा ने कहा कि जीतने वाले बारह प्रत्याशियों में से ग्यारह को कैबिनेट मंत्री बनाया जाएगा। वहीं इस तरह के बता दें कि यहाँ पर जो है कर्नाटक उपचुनाव में जिस तरह से जीत हासिल की है, अब देखना दिलचस्प होगा कि झारखंड विधानसभा चुनाव में बीजेपी क्या यहाँ पर अपना दम दिखा पाती है। जिस तरह से महाराष्ट्र और हरियाणा के बाद अब झारखंड में विधानसभा चुनाव हो रहा है और यहाँ पर सभी पार्टियां अपना दम दिखाने के लिए पूरी तैयारी कर रहे हैं। यहाँ पर जनसभा को जिस तरह से संबोधित किया जा रहा है, एक तरह से अब झारखंड विधानसभा चुनाव है जो है कड़ी चुनौतियों से भरा हुआ है, क्योंकि यहाँ पर बता दें आपको कि रघुवर दास मुख्यमंत्री हैं, बीजेपी बीजेपी की सत्ता है। लेकिन अब देखना दिलचस्प होगा कि क्या अपनी सत्ता को बनाए रख पाती है बीजेपी झारखंड में। हालांकि कर्नाटक में जीत दर्ज की है पंद्रह में से बारह सीटों पर। इस बात में क्या राय है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तमाम जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।